असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूँ शाहरोख और आज मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि Xiaomi Redmi Note 4 में MIUI 8 की Nougat Stable Update आनी शुरू हो गई है और सबको धीरे धीरे यह Update मिलने लग रही है अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो यहाँ पे क्या लिख हुई है और Android वर्जन चल रही है 7.0 Nougat तो दोस्तों यहाँ पे हमें मिल जाता है Stable में Nougat Update जिसके हमें बहुत दिनों से इंतिजार थी वो Update आखिर हमें मिल ही गई यानि कि 6 महीनों के बाद Nougat Update आई है बीटा में आ गई थी February में और 6 महीनों के बाद Stable में आई है यहाँ पे Nougat Update जिसका नाम है 8.5.4 N-C-F-M-I-D अगर N से शुरु ही तो इसका मतलब है कि Nougat है अब दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पे बता दू कि Android Security Patch Level को Update कर दिया गया है जो कि Beta ROM में भी अभी इतनी जादा अपडेट नहीं हुई है वो दोस्तों Stable ROM में अपडेट कर दिया गया है तो Stable ROM में हमें अपडेट मिलती है एक जुलाई 2017 की तो यह बेहादी अच्छी बात है अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा नुगट से जुरे हुई कुछ बात है कि यह Stable ROM में हमें क्या क्या नई फेचर्स मिल लाते हैं MIUI 8 के इस अबडेट में तो चलिए जानते हैं कि इसमें हमें क्या क्या नई फेचर्स मिल लाते हैं तो सबसे पहले अगर आप यहाँ पे Watch New में जाएंगे तो देखेंगे कि बहुत सारी चीज़े आपको नजर आएंगी और आप सोचेंगे कि लगता है कि बहुत ही जादा चेंज़े आएं हैं लेकिं दोस्तों मैं बता दू कि ऐसा कुछ भी नहीं है यहाँ पे दोस्तों एक-एक चीज़ों को दो-दो बार लिखी गई है आप गौर से देखेंगे तो यह दो बार है यह दोनों दो बार है और उसी तरह से हर एक कैटेगरी में एक-एक चीज़ को दो बार लिखी गई है जिससे यह काफी लंबा लिस्ट लगता है लेकिन ये उत्रा लंबा लिस्ट भी नहीं है तो चलिए जानते है क्या की लिए Redmi Note 4 के Nogat Update में क्या क्या नहीं चीज़ आई है तो सबसे पहली जो highlight है वो यह है कि XFAT SD Card को यह support करता है अब दोस्तो XFAT SD Card का file system है जिसमें आप 4GB से ज़्यादा file को एक ही बार में रख सकते हैं यानि कि अगर आपका एक file size है चारजवी से बड़ा तो आप उसे एक ही बार में XFAT में कॉपी कर सकते हैं FAT में कॉपी नहीं कर सकते थे लेकिन XFAT में कॉपी कर सकते हैं इसके उपर detailed video अगर आपको देखना है दोनों ही में अलग-अलग set कर सकते हैं जैसे कि आप देखेंगे यहां पर यह जो मेरा WhatsApp है उससे खोला तो यहां पर password मांगी और जो दूसरा WhatsApp है जो की due laps है तो उसे मैं खोलूँगा यहां पर आपको कोई भी password नहीं मांगी तो ऐसा आप कर सकते हैं कैसे करना है तो बस आपको जाना है settings में उसके बाद नीचे जाना है app lock में अपना password या fingerprint scan कर दिजिए और यहां पर देखेंगे कि मैंने WhatsApp में lock लगाया हुए और सबसे नीचे due laps की WhatsApp है उसमें मैंने lock नहीं लगाया हुए या कहा है दोस्तों तो अगर आप lock screen पे रहते हैं तो कोई भी message आती है या कुछ भी आता है तो यहां पर आपको जो notification मिल लाती है लेकिन आप चाहे तो उस notification को hide भी कर सकते हैं आपको जाना है settings में और उसके बाद आपको जाना है यहां पे lock screen and password में और नीचे आपको जाना advanced settings में और यहां पे मिल लाता है on the lock screen का option अब यहां पे आप चूज कर सकते हैं कि आपको lock screen के क्या क्या दिखना चाहिए तो आप set कर सकते हैं कि don't show notification at all कि कोई भी notification show ही ना करे या फिर hide sensitive notification content की sensitive notification content को hide कर ले या फिर सारे notification को दिखा है तो इस तरह से दोस्तों आप इन तीनों का इस्तेमाल कर सकते हैं उसके बाद हमें next क्या मिल लाता है तो next आप देखें कि या दो बार repeated है उसके बाद contact में मिल लाता है recorded calls are tagged in the call history या क्या है तो अगर आप किसी का call history किन कउछा है जैसे कि माली जी यहाँ पर मैं जाओ हिस्ट्री में और उसके बाद मैं अपना किसी का भी contact देखूँ तो यहाँ पर आप देखें कि call history नजर आएगी जैसे कि माली जी मैं इस पर ट्टेब करूं और उसके बाद यहाँ पर पर आप देखेंगे तो इस पर टैब करेंगे तो आपको call history आ जाएगी हाला कि मैंने इससे call नहीं किया तो यहाँ पर no history दिखा रही है तो इस तरह से आप आसानी से भी call history चेक कर सकते उस individual contact का जो की काफी आसान बन जाता है उसके वाद हमें क्या मिलता है तो हमें मिलता है messaging में new verification sms are shown on the lock screen only after the lock screen password is entered अब यहाँ कहा है दोस्तों तो मालीजी हमें कोई OTP SMS आता है one time password all SMS आता है तो अगर हमारा lock screen lock भी है तो उसके बाद भी यहाँ पर show कर देती है लेकिन दोस्तों अब जब तक आप अपने lock screen को खोलेंगा नहीं तब तक वो show नहीं करेगी तो उसकी भी एक option आपको मिल लाती है वो आपको मिलेगी messaging में और messaging के अगर आप settings में जाएंगे तो यहाँ पर मिलेगी check SMS for OTP और यहाँ भी मिल लाएगी auto hide OTP on lock screen तो lock screen पर आपकी जो OTP है वो hide हो जाएगी ताकि कोई भी असानी से आपका कोई भी account खोलना पाए तो यह काफी एच्छी चीज है दोस्तों उसके बाद next time में क्या मिल लाती है तो fixed bluetooth earphone's battery status अगर आप bluetooth earphone इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे bluetooth earphone की battery दिखाती है तो पहले wrong दिखाती था अब उसे भी fix कर दिया गया है notification shade didn't appear after swapping down in some cases अभी कभी क्या होता दोस्तों कि यहाँ से हम लोग notification बार को गिराते थे lock screen पर रहा करके तो वो जो है गिरती नहीं थी नहीं खुलती थी तो इसका भी fix कर दिया गया है उसके बादे दोस्तों fixed lock screen notification were blank in some cases कुछ cases में दोस्तों यहाँ पर notification बिल्कुल ही blank खुलती थी तो उसे भी fix कर दिया गया है low battery prompt didn't disappear from the lock screen after the device was charged ऐसा होता दोस्तों कि अगर हमारी battery कम है तो यहाँ पर lock screen पर लिखती थी कि आपकी battery कम है और उसे charge कीजिए लेकिन दोस्तों अगर हम लोग उसे charge भी कर लेते थे फिर भी वो हटती नहीं थी और हमें device को reboot करना परता था तो वो problem भी fix हो गई है उसके बाद मिलता है fix couldn't connect to the personal hot spot if it was turned on in the notification side ऐसा होता तो दोस्तों कि अगर आप यहाँ से hot spot को on करते हैं यहाँ पर sort में जा करके और उसके बाद यहाँ से आप अपना personal hot spot को on करते हैं तो उसके बाद जो है आपका कोई भी device इससे connect नहीं हो पाता था तो आपका यहाँ भी fix कर दिया गए अब आप यहाँ से hot spot को on कर सकते हैं और उसके बाद किसी भी device को connect कर सकते हैं और iOS device, iPhone devices को भी आप connect कर सकते हैं उसमें कोई भी problem आप नहीं होगी उसके दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे फिर से इतिना दूर रिपेटेड है उसके अचली हम लोग नीचे चलते हैं तो यहाँ पे swipe up to remove a task in recent अगर आप recent में जाएंगे तो किसी भी task को remove करने के लिए बस आपको swipe up करना है और यह remove हो जाएगी तो यह काफी जादा optimize कर दी गई है पहले से भी जादा optimize कर दी गई है उसके दोस्तों मिलता है third party app icons जो third party app icons है आप देखेंगे और बीच में उनके icons नज़राएंगे तो कुछी इस तरह की app icons हो गई है third party app icons के जैसे अग्विया WhatsApp और 1-2-2 के देख रहे हैं उसका दमें next क्या मिलता है तो यहां पे मिलता है reduce size of the home screen icons यह क्या है दोस्तों तो अगर आप home screen icons देखेंगे तो वो थोरे से छोटे हो गया है पहले से भी अगर आप पहले आप देख आपको यहां पे कमिल लागी weather clock की widget clock मैं चैंगे तो यह को ब्र नज़र दोस्तों यहां पर साइब में आपको वेदर नजर नजर आएगी आप Whoo ईसके बाद सहीं आपको यह नजर आ गया अघर को इसीं कोugुली है तो असका इसी को अप्या अपिमाइस किया है उसका फिर से दुबारा इतना दूर जो दुबारा दुबारा रिपीटेड है उसको में मिल लाता है slide to browse wallpapers यह क्या है तो अगर आप themes app का इस्तेमाल करते हैं तो आप देखें कि इसमें आपको बहुत सारे wallpapers भी मिल लाते हैं तो अगर आप यहां से wallpapers में जाएंगे और उसके बाद कोई भी वालपेपर खोलेंगे तो पहले जो है दूसरे वालपेपर पर जाने के लिए बैक करके वो दूसरे वालपेपर खोलना पड़ता था लेकिन अब आप चाहें दोस्तो तो आप लेफ्ट राइट स्वाइप करके उस वालपेपर को खोल सकते यह काफी अच्छी हो गए दोस्तों उसके बाद हमें क्या मिलता है और आप किसी भी अलबम को रनेम कर सकते हैं लैंकिंबों समय चिराunte सब्सक्राइब कर सकते हैं जो नेट पे सिंस रहेगी बस उसी का दिखाएगा दोस्तों जो नेट पे आप सिंस रहेगी आपकी गैलरी में आपको शो नहीं कर पाऊंगा फिर से आप देखेंगे गैलरी में यहां सब चीज़ें दुबारा हैं उसकाद म्यूजिक में मिलता है कि रे डिजाइन दा म्यूजिक अगर आप म्यूजिक अप देखेंगे तो वह बिल्कुल यह अलग हो गई है तो अगर आप टैप करेंगे तब आपको म्यूजिक अप में फर्स्ट स्क्रीन पे सारे म्यूजिक बंध हो जाती है और इसमें कोई भी इंप्रोव्मेंट नहीं हुआ है क्योंकि दोस्तों यह जो म्यूजिक अप है यह कोई सिस्टम अप नहीं रहा गया है आप चाहे तो इसे उठा करके डिलीट भी कर सकते हैं तो इसलिए कोई भी अगर आप गाना चला रहे है और फिर अ बंध हो जाएगी अगर background में उसे process चाहिए होगा background में अगर इसे RAM चाहिए होगा तो फिर भी यह जो है दोस्तों बंध हो जाएगी तो इसलिए थोड़ी से मुझे drawback लगी इस update की क्योंकि यह जो problem है यह fix हो ही नहीं रही है उसका हमें next क्या मिल लाता है तो next हम देखेंग यहाँ पर आपको मिल लाता है system app updater जो भी system apps है अब आप system apps updater से update हो जाएंगे यहाँ पर देखें कि मैंने already कुछ apps को update किया है जैसे कि आई थी कुछ apps की update आई थी तो मैं update history में दिखाऊं यहाँ पर देखें कि browser और mepix जो है दो application से system apps updater से ही update हुई थी तो यह भी काफी अची चीज़ है दोस्तो उसके तो क्या मिल लाता है तो switches for common settings in search results तो यह क्या है तो अगर आप settings में जाएंगे यहाँ पर मिल लाता है आपको search यहाँ पर कुछ switches मिल लाएंगे जैसे कि अगर आप select करेंगे Bluetooth अगर आप Bluetooth का search करेंगे यहाँ पर BLUE लिखेंगे तो आपको यह यहीं पर switch मिल लाएगा और यहीं से आप directly turn on कर सकते आफ कर सकते Bluetooth को यहाँ फिर वाइफाई सर्च करेंगे तो वाइफाई को तो यह काफी अची चीज़ है दोस्तो reading mode वगार आप directly यहाँ सर्च करके on कर सकते आफ कर सकते हैं उसका अगर आप sd card को निकालेंगे तो and time में जाएंगे तो यहाँ पर मिल जाता है आपको time zone का option अगर आप इसमे manual time zone select करेंगे तो आप यहाँ पर setting में search करके भी time zone को select कर सकते हैं तो जैसे कलकत्ता लिखेंगे तो यहाँ पर आ जाएगे कलकत्ता और उसके बाद आसानी से आप इस time zone को select कर सकते या फिर automatic time zone पर ने दिजिए उसका मिलता है दोस्तो प्रॉंप्ट स्वार वही चीज़े आ गई फिर से वही चीज़े आ गई दो चीज़े रिपीट हो गई उसका मिलता है screen recorder लेकिन मैं बता दू कि यह गलत लिखी हुई है इस MIUI 8 के stable update में नोगट में कोई भी screen recorder नहीं मिलता है तो मैंने अगर आप देखेंगे बीटा रॉम में तो बीटा रॉम में अगर आप कलेंडर में जाएंगे यहां पर प्लस पर टैप करेंगे तो यहां पर आपको चार options मिलते हैं वो सब भी नहीं आए हैं तो calendar के भी updates उतने ज्यादा नहीं है holiday को यहां पे एक नया calendar पैंचांग तो गलत लिखी हुई है इतना दूर का जितना भी है यह calendar के बारे में गलत लिखी हुई है उसका दोस तो notes में layout adjustment for shared photos अगर आप कोई photo को notes में share करते हैं तो उसकी layout और भी अच्छी होगी तो उसे मैं क्या दिखाऊं बस photo वहाँ पे और भी अच्छे से दिखाई देती है उस उसके बाद minus करके 15% लिख देंगे अब उसको percent दबाएंगे तो यहाँ पर आपको option आजएगी अगर आपको 500 में 15% discount मिलेगा तो 75 रुपय का discount मिलना है और आपको pay कितना करना है तो 425 रुपीज पे करना है तो यह है दोस्तो calculating discount जो की काफी असान कर दी गई है उसका दमें पांच मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट की एक हफते से आपको repeat करते रहे reminder तो आप चाहेंगे तो 5 मिनट पहले स repeat करते रहेगी 10 मिनट पहले स repeat करते रहेगी और उसी तरह से आप चाहेंगे तो एक घंटे पहले स repeat करते रहेगी कि आपकी जो event है वो शुरू होने वाली है तो इस तरह जब हो phone तो वो application automatically start हो या ना हो या फिर background में वो application automatically start हो या ना हो तो देखेंगे यहाँ पर WhatsApp automatically start क्यों है लेकिन यहाँ पर कोई भी system app आपको नजर नहीं आ रही है लेकिन दोस्तो अब आप चाहे तो system app को भी control कर सकते हैं तो आपको यहाँ पर tap करना है और show system apps पर tap करना है उस changing font size तो अगर आप system के font size change करते थे तो उसके बाद कुछ items जो है disappear हो जाते थे बस यह चीज़े बता रही है दोस्तो अब आपको मैं कुछ चीज़े extra बता दूँ जैसे कि आपको mono audio का option मिल लाता है अगर आप additional settings में जाएंगे उसको बद accessibility में जाएंगे यहाँ पर आपको मि यह सुनाई देगी इधर उधर 3D effect सुनाई नहीं देगी जैसे volume थोड़ा से increase होगा और base effect थोड़ा सा अच्छा होगा उसके दोस्तों अगर आप google को कर लेंगे आप google को अगर आप update कर लेंगे play store से तो उसके बाद आपको मिलना है कि select to speak की option तो यह क्या है तो इसके उपर म बैटरी नहीं किरी है बहुत दर से मैं वीडियो बना रहा हूँ तो मैं आपको बैटरी दिखा दूँ तो बैटरी काफी जादा अच्छी हो गई है दोस्तों यहां पे आप देखें कि 43 मिनट में जो बैटरी ड्रॉप हुई है तो 58% से 54% तो सिफ 4% जो है ड्रॉप हुई ह और इतने देर में मैं स्क्रीन ओन कितना रहा हूँ तो लगवग 37 मिनट ओन रहा हूँ तो बैटरी तो काफी अची हुई है हाला कि हेवी टेस्ट मैंने नहीं किया है हेवी टेस्ट करूँगा तब पता चलेगा लेकिन दोस्तों एक disappointment यह है कि मैंने 60% के आसपास मैंने इसक परसेंट पर चिक करूँगा तो हो सकता है कि जादा है तो इसलिए मैं कहूंगा कि यह अंट्रे टो बेंस मार्क में ना जाए गेमिंग इस्मूद होगी मुझे जहां तक लगता है तो आप लोग खेल करके चिक कर लें तो दूस्तों मैं हूँ शारुख और मुझा आप लो इसलिए आप मैंने यह 10 या 15 मिनट की वीडियो बनाई होगी और आपको जरू समझ में आ गई होगी है दोस्तों शुक्रिया हमारे यह वीडियो देखने के लिए थैंक यू